नमस्कार, टारगेट विद आलोक के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। ईरानी संसद से मुद्रा परिवर्तन का विधेयक पारित, ईरानी रियाल होगा तोमान। बैंकिंग परिभाषा में सहकारी बैंक शामिल, देश की शीर्ष अदालत ने दिया फैसला। कैंटर ने पेश किया ICUBE-2019 रिपोर्ट, भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की संख्या बढ़ी। कोविड 19 से जूझ रहे ईयू ने अर्थव्यवस्था को लेकर जताई चिंता, सदस्य देशों में बेरोजगारी बढ़ने के आसार। तो आइए खबरों में आगे बढ़ते हैं। हाल ही में ईरान सरकार ने अपनी मुद्रा का नाम और मूल्य बदलने का निर्णय लिया है। रियाल ईरान की पूर्व प्रचलित मुद्रा थी, जिसे अब तोमान कर दिया गया है। ईरानी संसद द्वारा एक विधेयक पारित करके रियाल में चार स्लैब अर्थात चार शून्य तक कटौती करने का फैसला लिया गया। पारित विधेयक के अनुसार ईरान की नई मुद्रा तोमान दस हजार रियाल के बराबर होगी। हालाँकि इस विधेयक को मंजूरी के लिए ईरान के शीर्ष आध्यात्मिक नेता की नियुक्ति करने वाली लिपिक निकाय का अनुमोदन आवश्यक होगा। आपको बता दें कि अमेरिकी प्रतिबंधों के मद्देनज़र ईरानी मुद्रा रियाल में बड़ी गिरावट दर्ज की गई, जिसे ईरान में महँगाई की स्थिति बनी हुई है। गौरतलब है कि ईरानी मुद्रा से चार शून्य हटाने पर विचार विमर्श 2008 से ही चल रहा है, लेकिन साल 2018 में इस विमर्श को गति तब मिली जब अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा ईरान पर तमाम प्रतिबंध आरोपित किए गए, जिससे ईरान की मुद्रा रियाल में 60 प्रतिशत तक गिरावट दर्ज की गई। ईरान पर यह सारे प्रतिबंध 2015 में किए गए परमाणु समझौते के परिणाम स्वरूप आरोपित किए गए। इन सब प्रतिबंधों से हुए आर्थिक नुकसान, बढ़ती महँगाई, मुद्रा में कमजोरी और अपनी आर्थिक स्थिति को बेहतर करने के मद्देनज़र ईरानी संसद द्वारा यह कदम उठाया गया। आपको बता दें, जुलाई 2015 में ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के सदस्य देश अमेरिका, चीन, फ्रांस, रूस, ब्रिटेन, जर्मनी और यूरोपीय संघ ने ईरान के साथ एक परमाणु समझौता किया गया था। हाल ही में देश की सर्वोच्च अदालत ने अपने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा कि सहकारी बैंक भी बैंकिंग परिभाषा के अंतर्गत आते हैं। इस फैसले के मद्देनज़र संसद को यह अधिकार है कि वह उनसे ऋण वसूली के लिए सरफेसी यानी securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act के अंतर्गत प्रक्रिया का प्रावधान कर सकती है।
आपको बता दें कि लंबे समय से यह विवाद बना है कि क्या सहकारी बैंक बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत बैंक या वित्तीय संस्था कहला सकती है या नहीं। इस प्रश्न पर देश के अलग-अलग उच्च न्यायालयों में विचार किया गया। इन न्यायालयों के समक्ष यह प्रश्न विचारणीय था कि सहकारी बैंक राज्य के कानून से बनते हैं तो क्या संसद को यह शक्ति है कि वह सहकारी बैंकों की वित्तीय संपदाओं को विनियमित कर सके। इन बिंदुओं पर सभी उच्च न्यायालय एकमत नहीं थे, इसलिए मामले की अपील सर्वोच्च न्यायालय में की गई। माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि सरफेसी एक्ट की धारा दो एक सी में बैंक शब्द को परिभाषित किया गया है और इसमें सहकारी बैंक भी आता है, इसलिए अधिनियम की धारा तेरह के अंतर्गत वसूली की प्रक्रिया सहकारी बैंकों पर भी लागू होती है। अब आपको ध्यान देना है कि राज्य विशेष अधिनियम के तहत पंजीकृत सहकारी बैंक और बहुराज्य स्तरीय सहकारी समिति अधिनियम 2002 के तहत पंजीकृत बहुराज्य स्तरीय सहकारी समितियाँ जो बैंकिंग से संबंधित हैं, वे सातवीं अनुसूची के सूची एक की प्रविष्टि 45 के कानूनों द्वारा संचालित होती हैं। संवैधानिक पीठ ने सर्वसम्मति से यह भी माना कि बैंकिंग गतिविधियों में शामिल सहकारी बैंक भी बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा पाँच सी और धारा छप्पन ए के तहत आते हैं। अंत में सर्वोच्च न्यायालय ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि सहकारी बैंक बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधानों का अनुपालन किए बिना किसी भी गतिविधि को अंजाम नहीं दे सकता। सरफेसी अधिनियम के अलग-अलग प्रक्रियाओं के और तंत्रों के जरिए गैर निष्पादनकारी संपत्ति या खराब संपत्ति की समस्या को हल करने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि सरकार ने ऋण वसूली न्यायाधिकरण यानी डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल डीआरटीज को फिर से सक्रिय करने और नए दिवालिया कानून में परिसंपत्ति पुनर्निर्माण की प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनियों को प्रभावी बनाने के लिए अगस्त 2016 में सरफेसी अधिनियम में संशोधन भी किया गया। यूनाइटेड किंगडम में स्थित कैंटर नामक डाटा विश्लेषण कंपनी ने भारत के संदर्भ में ICUBE-2019 रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट में भारत की बदलती डिजिटल प्रणाली का आकलन करते हुए इंटरनेट पर लोगों की गतिविधियों का अध्ययन किया गया। रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत की कुल जनसंख्या का 41 प्रतिशत लोग इंटरनेट का प्रयोग कर रहे हैं, जिनकी कुल संख्या प्रतिमाह पाँच सौ चौहत्तर मिलियन है, जो पिछले वर्ष की तुलना में तकरीबन 24 प्रतिशत अधिक है। इस रिपोर्ट के अनुसार 2020 में इंटरनेट प्रयोगकर्ताओं की संख्या में 11 प्रतिशत की वृद्धि के साथ छह मिलियन हो जाएगी। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि चौरासी प्रतिशत उपयोगकर्ता केवल मनोरंजन के लिए इंटरनेट का प्रयोग करते हैं, जबकि सूचना, शिक्षा, सोशल मीडिया, खेल आदि के लिए अड़तीस प्रतिशत इंटरनेट का उपयोग किया जाता है, जिसमें पंद्रह वर्ष या इससे कम उम्र के स्कूली बच्चे शामिल हैं। भारत की डिजिटल क्रांति प्रतिदिन आगे बढ़ रही है, जिसमें गाँवों का भी अहम योगदान है। 2019 तक गाँवों में दो मिलियन उपयोगकर्ता थे, जो 2020 में बढ़कर 304 मिलियन होने की संभावना जताई गई है। आपको बताते चलें कि कैंटर एक डाटा विश्लेषण और परामर्शदाता कंपनी है, जिसकी स्थापना उन्नीस में की गई। इसका मुख्यालय लंदन, ब्रिटेन में स्थित है। यूरोपियन संघ के अर्थव्यवस्था प्रमुख पाओलो जेंटिलोनी ने 6 मई 2020 को कहा कि 1930 के दशक की महामंदी के बाद यूरोप इस समय सर्वाधिक आघात का सामना कर रहा है। पाओलो ने आगे कहा कि कोरोना वायरस के कारण यूरोपियन देशों में आर्थिक उत्पादन में सात दशमलव चार प्रतिशत की गिरावट आने की संभावना है। यह गिरावट एकल बाजार एवं मुद्रा के लिए बड़ा खतरा पैदा कर सकती है, जिससे जोखिमपूर्ण परिस्थितियाँ उत्पन्न हो सकती हैं और विभिन्न सदस्य राज्यों पर इस आर्थिक मंदी के अलग-अलग परिणाम हो सकते हैं। उन्होंने आगे कहा कि 19 देशों को मिलाकर बने यूरोजोन में सात दशमलव सात प्रतिशत, जबकि इटली, स्पेन, ग्रीस और क्रोएशिया जैसे राष्ट्रों में 9 प्रतिशत से अधिक मंदी आ सकती है। यूरोपियन संघ के 27 सदस्य देशों के समूह में बेरोजगारी दर वर्ष 2019 में 6.7 प्रतिशत से बढ़कर वर्ष 2020 में 9 प्रतिशत होने का अनुमान है, जबकि 2021 तक यह बेरोजगारी दर 8 प्रतिशत हो जाएगी। यूरोपीय संघ ने आग्रह किया है कि यह आर्थिक परिस्थितियाँ मौजूदा अनुमानों से भी बदतर हो सकती हैं। कुल मिलाकर पूरी दुनिया में यूरोप कोविड 19 से सबसे अधिक प्रभावित रहा है, जहां पर 1.1 मिलियन से अधिक लोग संक्रमित हैं। आपको बताते चलें कि यूरोपीय संघ मुख्यतः यूरोप में स्थित 27 सदस्य देशों का एक राजनीतिक और आर्थिक मंच है, जिसमें आपस में प्रशासकीय साझेदारी होती है। इसका उदय उन्नीस सौ सत्तावन में रोम की संधि द्वारा छह यूरोपीय देशों के आर्थिक भागीदारी से यूरोपीय आर्थिक परिषद के माध्यम से हुआ था। तब से इसमें लगातार सदस्यों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है।
और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर नज़र डालते हैं जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। विश्व रेड क्रॉस दिवस प्रतिवर्ष 8 मई को मनाया जाता है। यह दिवस रेड क्रॉस के संस्थापक और नोबेल पुरस्कार विजेता जिन हेनरी ड्यूनेंट के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। इनका जन्म 8 मई 1928 को हुआ था। रेड क्रॉस एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मिशन मानवीय जिंदगी और सेहत को बचाना है। रेड क्रॉस की स्थापना अठारह में ड्यूनेंट ने की थी। इस संस्था को कई बार शांति के नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इसका मुख्य उद्देश्य युद्ध या विपदा के समय कठिनाइयों से राहत दिलाना है। ऐसी विषम परिस्थितियों में यह संस्था विभिन्न देशों की सरकारों के मध्य समन्वय का कार्य करती है। कुल मिलाकर मानव सेवा ही इसका मुख्य कार्य है। आपको बता दें कि आईसीआरसी यानी International Committee of the Red Cross की स्थापना अठारह में की गई। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। साल 1920 में भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी का गठन किया गया था। केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने 7 मई 2020 को आयुष संजीवनी ऐप का शुभारंभ किया। इस अवसर पर गोवा से आयुष राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार श्रीपद येसो नाइक भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उपलब्ध रहे। इस ऐप से लोगों के बीच आयुष से संबंधित सिफारिशों और कदमों की स्वीकार्यता और उपयोग के साथ ही कोविड 19 के उन्मूलन में इनके प्रभाव से जुड़ी जानकारियाँ जुटाने में सहयोग मिलेगा। इस ऐप को आयुष और एम ई I T Y यानी Ministry of Electronics and Information Technology द्वारा विकसित किया गया है। विश्व थैलीसीमिया दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मई को मनाया जाता है। यह एक आनुवंशिक विकार होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी रिश्तेदारों के साथ चलती है। इस दिवस के आयोजन का मुख्य उद्देश्य इस बीमारी के संदर्भ में जागरूकता फैलाना और इसकी रोकथाम के लिए आवश्यक कदम उठाना है। इस दिवस को उन्नीस सौ चौरानवे से मनाया जा रहा है और तभी से थैलेसीमिया इंटरनेशनल फेडरेशन यानी टीआईएफ अनेक गतिविधियों के माध्यम से लोगों को जागरूक कर रहा है। थैलेसीमिया के रोगी के लाल रक्त कोशिकाओं यानी रेड ब्लड सेल्स आरबीसी में हीमोग्लोबिन नहीं बन पाता है। रोगियों को हर दो से तीन सप्ताह बाद रक्त चढ़ाकर जीवित रखा जाता है। नागरिक उड्डयन मंत्रालय के तहत कार्यरत नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने गॉड यानी Government authorisation for relief using drones नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया है। यह पोर्टल कोविड 19 के उद्देश्यों को संचालित करने के लिए केंद्र सरकार से छूट प्राप्त कर राज्य संस्थाओं की सहायता करेगा। आपको बताते चलें कि कई राज्य सरकारें सार्वजनिक स्थलों को कीटाणु रहित करने के लिए ड्रोन का उपयोग कर रही हैं। दरअसल गरुड़ कुछ और नहीं, बल्कि राहत कार्यों के लिए ड्रोन उपयोग का एक सरकारी प्राधिकरण है। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।